Welcome friends, so royal group आज आपके लिए लेकर आया है redmi 9a model है। इसमें प्रॉब्लम है चार्जिंग की। सो, इसमें क्या है कि चार्जिंग वोल्टेज पास नहीं कर रहा है। तो इसमें मैं आपको बता दूं कि इसका जो कॉम्बो का पत्ता होता है, कॉम्बो में इसकी जो एल एल ई डी और आपका टच का पत्ता होता है ना, वो इकट्ठा ही होता है इसका सब बोर्ड का। तो आज हम इसको रिपेयर करना सीखेंगे। ये देखो, मैं इसको चार्जिंग से कनेक्ट कर रहा हूँ, लेकिन ये चार्जिंग नहीं ले रहा है। सो, मैं इसमें ट्राई मार चुका हूँ, मैंने इसे टेस्ट कर लिया है। वैसे तो आपको डिसअसेंबलिंग की बहुत सारी वीडियो नेट पे मिल जाएगी। सो प्रॉपरली अगर आपने रिपेयर करना है इसे तो मैं आपको इसका सलूशन आज देने वाला हूँ। बिल्कुल आप एक से दो मिनट में इसको रिपेयर कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा सेट में। सो ये देखिए, अभी बिल्कुल पावर ऑफ है ये मेरे पास जो सेट है, तो इसमें चार्जिंग नहीं हो रहा है। <clears throat> सो मैंने इसे चार्जिंग से कनेक्ट किया भाई, ये देखिए आप। सो मैं अब आपको बताऊं इसको, मैं इसमें सबसे पहले तो ट्रेस करता हूं सब बोर्ड निकाल कर कि इसका प्लस और माइनस कौन सा है। सो प्लस माइनस <clears throat> मैं इसको चार्जिंग से कनेक्ट कर लिया और ये मैं अपने मीटर को थोड़ा सेट करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने इसे अपने वोल्ट, जिससे वोल्ट मतलब कि ऐसे वोल्ट पे मैंने इसे सेट कर लिया और ये मैं आपको दिखाता हूँ अभी। ये मैंने इसे ग्राउंड कर लिया, ठीक है, ग्राउंड। और ये मैं इसका पॉजिटिव, ये देखिए five point seventy six seventy seven voltage मेरे पास आ रही है। अच्छे चार्जर है, फिर भी ये चार्ज नहीं कर रहा है। सो इसका प्लस पॉइंट हमें पता लग गया। सो अब हम इसे कनेक्ट करके मैं आपको दिखा दूँ एक बार। यहाँ पे तो वोल्टेज ओके है, कनेक्टर पे वोल्टेज ओके है, लेकिन क्या हो रहा है कि जो बोर्ड में जो प्लस पॉइंट होता है हमारे, इसमें ये देखिए मैंने ग्राउंड का ग्राउंड किया है और ये प्लस पॉइंट पे कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं है, कोई हलचल नहीं है। ये देखिए, ये बिल्कुल रीडिंग ज़ीरो है। सो ये देखिए, मैं बार बार करके दिखा रहा हूँ आपको, कोई रीडिंग नहीं है। ओके, सो अभी हमें क्या करना है कि हमें इसे डायरेक्ट करना है। डायरेक्ट इसका जो कनेक्टिविटी कनेक्शन नहीं आ रहा है इसमें ऊपर, तो हम देखेंगे इसका प्लस पॉइंट। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, आपने ध्यान से इसे देखना है थोड़ा सा। तो मैं जंपर वायर का यूज़ कर रहा हूँ इसको डायरेक्ट करने के लिए। डायरेक्ट मिक्स के इसे हम डायरेक्ट का मतलब ये नहीं है कि इसे कंपोनेंट से भी डायरेक्ट बैटरी में कनेक्शन देंगे, नहीं, हमारा जो बीच का सप्लाई टूटा हुआ है, ठीक है, कोई सप्लाई आ रहा था नीचे से, वायर आ रहा था, वो इसमें कहीं टूट गया है, तो हम उसी वायर को कवर करेंगे, प्लस पॉइंट को कवर करेंगे जंपर वायर की हेल्प से।
सो मैं इसे ट्यूनिंग कर रहा हूँ और ट्यूनिंग करने के बाद मैं यहाँ जंपर आपके सामने लगा के दिखाऊँगा। थोड़ा सा फ्रेंड मेरे पास कंजेस्टेड है जगह तो मैं प्रॉपरली आपको शायद ये वीडियो नहीं दिखा पा रहा हूँ। सो फ्रेंड पोज ना आप ना इस वीडियो को फॉरवर्ड फास्ट ना करें, ठीक है? और आराम से ध्यान से इस वीडियो को देखें मैं कैसे काम कर रहा हूँ। तो यहाँ दो पॉइंट है फ्रेंड, ठीक है? यहाँ पे मैं दोनों में ये देखिए शोल्डिंग कर रहा हूँ, ये ऊपर भी सॉरी साथ वाले में टच हो गया थोड़ा सा। सो हमें क्या करना है, नीचे वाले में शोल्डिंग करना है। तो ये देखिए ये प्रॉपरली जंपर वायर लग गया है, तो मैंने यहाँ से प्रॉपरली ये जंपर लगा दिया है। सो अभी हमें प्लस पॉइंट फाइंड करना था, वैसे तो मैंने कर लिया है, लेकिन आपके सामने मैं एक बार दोबारा से प्लस पॉइंट फाइंड करके वहाँ भी जंपर लगा देता हूँ। सो ये देखिए मैं फाइंड कर रहा हूँ आपके सामने, आपने भी फाइंड करना है तो इसके सबसे पहले कनेक्ट कर लीजिए चार्जिंग में, ठीक है। इजी वे बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। उसके बाद ग्राउंड को बाहर कहीं भी आप रख सकते हो और पॉजिटिव को वहाँ पे लेफ़्ट और राइट वाली पिन में टेस्ट कीजिए। ये देखिए ओके, मेरी लेफ़्ट वाली है। सो ये लेफ़्ट वाली पिन है, तो लेफ़्ट वाली में मैं यहाँ पे ये दोबारा से आपको क्लोजली दिखा देता हूँ, ठीक है फ्रेंड। तो ये देखिए मेरी ये लेफ़्ट वाली पिन है। सो यहाँ पे मुझे लेफ़्ट वाली पिन पे जंपर मारना है। आप भी जल्दी से जब लेफ़्ट वाली पिन पे अपनी जंपर मार लीजिए। सो ये मेरी वायर आई, जंपर वायर। सो ये मेरी यहाँ पे जंपर, आज थोड़ा लाइट डाउन है तो उस करके थोड़ा जंपर लगाने में प्रॉब्लम हो रहा है। सो कोई ना।
सो फ्रेंड मैंने फटाफट से ये जंपर लगभग लगा लिया है, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको कहाँ से मैंने कहाँ लगाया जंपर। ये देखिए, ये मैंने इसकी लेफ़्ट से और इसके जो सेकंड वाले नीचे वाली पिन है ना, इससे जंपर लगाया है और ये इसके लेफ़्ट साइड में, ठीक है, ये देखो यहाँ पे जंपर लगाया है, आपको दिखा देता हूँ मैं प्रॉपरली। सो मैं इसे बोर्ड से कनेक्ट कर रहा हूँ अभी, ठीक है, ये सॉरी फ्रेम से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो बोर्ड को कनेक्ट करने के बाद ओके, सो मैं इसको प्रॉपरली कनेक्ट कर देता हूँ सारी इसकी जो वायरिंग है, फंक्शन है, प्रॉपरली हार्डवेयर इसका मैंने कनेक्ट कर लिया, ठीक है। सो फ्रेंड जंपर वैसा ही है, आपको दिखा दूँ, ऐसा नहीं सोचना कि कोई सेट है। मैं इस वीडियो को ना ही फास्ट फास्ट फॉरवर्ड करूँगा, ना ही मैं पूरा प्रॉपरली आपको काम करके दिखाऊँगा इसमें, क्योंकि कई फ्रेंड्स के कमेंट रहते हैं कि आपने बोर्ड चेंज कर दिया शायद या कुछ, तो फ्रेंड इसमें ऐसा कुछ नहीं है। देखिए प्रॉपरली मैंने कनेक्टर इसका लगा दिया। सो बैटरी कनेक्ट करने के बाद ये देखिए, ये मैंने कनेक्ट कर दिया। सो अभी मैंने ये चार्जिंग को दोबारा से कनेक्ट कर लिया। तो कनेक्ट करने के बाद ये जैसे मैंने आपको बताया था, ये शायद आई थिंक बिल्कुल खाली है, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे। <clears throat> तो दो तीन मिनट में इसे लगभग दो क्या ही थोड़ा सा तीस पच्चीस सेकंड हम इसे रख लेते हैं बेटी। तो सो फ्रेंड अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, और इसी तरह के कोई भी हेल्प के लिए या कोई भी टेक्निकल वीडियो के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर फ्रेंड आप शेयर करते हो, कमेंट करते हो, सब्सक्राइब करते हो तो मुझे भी हेल्प मिलती है और मेरा जो इंटरेस्ट है और ज़्यादा इस वीडियो और कोई भी अनदर वीडियो को बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा। आपको सपोर्ट, आप मुझे सपोर्ट करोगे अगर। सो फ्रेंड ये देखिए रेडमी का जो ये है, इस समय ये मैंने लगा के रखा था, तो ये देखिए इसने लगभग दो परसेंट इसमें बैटरी दिखा दी है। सो ये चार्जिंग के लिए सक्सेस हो गया। हमारे हमने जो चार्जिंग कनेक्टर के ऊपर काम किया, ठीक है, वो हमारा सक्सेस रहा। Thank you for watching my video.